देश में पांच दिनों बाद आज एक बार फिर कोरोना संक्रमण की रफ्तार में कमी आई है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी मंगलवार के आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटे में कोरोना के एक हज़ार छह सौ पिछहत्तर मामले सामने आए। इसी दौरान इकतीस मरीजों ने अपनी जान भी गंवाई। बता दें कि कल यानी कि सोमवार के आंकड़ों में संक्रमित मरीजों की संख्या 2022 थी और 46 मरीजों की मौत हुई थी। हालांकि बीते 24 घंटे में 1635 लोग डिस्चार्ज भी हुए। देश में सक्रिय मरीजों की संख्या 14,841 हो गई। महामारी की शुरुआत से लेकर अब तक पाँच लाख चौबीस हजार चार सौ नब्बे लोगों की मौत हुई है। दिल्ली में 40 दिन बाद सबसे कम कोरोना संक्रमित मरीज मिले। बीते 24 घंटों में दैनिक संक्रमित रोगियों की संख्या 300 से कम मिली। सोमवार को स्वास्थ्य विभाग ने बताया कि बीते एक दिन में दो सौ अड़सठ लोग संक्रमित मिले। इससे पहले 13 अप्रैल को दो सौ निन्यानवे लोग संक्रमित मिले थे। महाराष्ट्र में बीते 24 घंटे में कोरोना के 208 नए मरीज मिले, जिसके बाद कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर अठहत्तर लाख तिरासी हजार एक हो गई है। एक अधिकारी ने बताया कि लगातार पांच दिनों से संक्रमण के कारण किसी भी मरीज ने दम नहीं तोड़ा, लिहाजा मृतक संख्या एक लाख सैंतालीस हजार आठ सौ छप्पन पर स्थिर है। वहीं मुंबई की अगर हम बात करें तो यहाँ बीते 24 घंटे में कोरोना के 150 मामले सामने आए हैं। फिलहाल बात करेंगे जनपद saharnpur की, तो आपको बता दें कि दूसरा सप्ताह शुरू हो चुका है। saharnpur पूरी तरह से कोरोना से मुक्त है, इसलिए आप सभी लोग अभी भी सावधानी बरतते रहें। कोरोना से बचाव हेतु वैक्सीनेशन के साथ साथ बूस्टर डोज अवश्य लगवाइए। आज के लिए बस इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल City Web को और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं।